iPhone 15 सीरीज को रिलीज हुआ अभी एक ही दिन हुआ और कल से लेकर अभी तक पता नहीं कितने ही मैसेज आ गए कि भाई अमेरिका में क्या price है indian rupees में प्लीज बता दो एक iphone का। तो यहाँ पे मेरे पास पूरी लिस्ट है चारों ही मॉडल्स की, एक एक मैं आपको वेरिएंट बताने वाला हूँ। प्राइसेस जब खत्म हो जाएंगे उसके बाद भी बने रहना, क्योंकि एक दो इंपॉर्टेंट चीजें बतानी है। अगर आप iphone लेने का सोच रहे हो अमेरिका से तो आपके लिए यूजफुल रहेंगी। ऐसी वीडियो मैं हर साल बनाता हूँ और अब ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करता, सीधा स्टार्ट करते हैं iPhone 15 सीरीज से। तीन स्टोरेज वेरिएंट है, वन ट्वेंटी एट जीबी का price है indian rupees में मैं बता रहा हूँ seventy five thousand two hundred and ninety seven rupees. यहाँ पे टोटल price क्या है और कितना टैक्स लग रहा है वो आपको स्क्रीन के ऊपर लिखा हुआ दिख रहा होगा। मैं आपको सिर्फ indian rupees बता रहा हूँ ताकि वीडियो ज्यादा बड़ी ना हो। अगर आप लेना चाहते हो two fifty six GB iPhone 15 तो उसका price होगा eighty four thousand four hundred and forty one rupees. iPhone 15 पाँच सौ बारह जीबी वाला लेना चाहते हो तो उसका price है एक लाख दो हजार छह सौ सात रुपए। और अब आ जाते हैं 15 प्लस में, eighty four thousand four hundred forty one का पड़ेगा वन ट्वेंटी एट जीबी वाला वेरिएंट, ninety three thousand four hundred and eighty three का मिलेगा आपको two fifty six GB iPhone 15 plus. और अगर आप लेना चाहते हो पाँच सौ बारह जीबी वाला iPhone 15 plus तो उसके लिए आपको देने होंगे one lakh eleven thousand six hundred and forty eight rupees. और अब आ जाते हैं प्रो लाइनअप के ऊपर। टैक्सेस और सारी चीजें आपको साइट पे लिखी हुई दिख रही होंगी तो आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो। और अगर बात करें 15 प्रो की तो यहाँ पे चार स्टोरेज वेरिएंट है। वन ट्वेंटी एट जीबी के लिए आपको देने होंगे ninety thousand seven hundred and forty five rupees. Two fifty six GB iPhone 15 pro का जो price है वो है ninety nine thousand eight hundred and seventy rupees. इसके बाद आ जाते हैं फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जीबी के ऊपर और इसका price है एक लाख अठारह हजार छत्तीस रुपए। और इसके बाद आ जाते हैं वन टेराबाइट वाले वर्जन पे 15 प्रो के, तो इसका price है एक लाख छत्तीस हजार दो सौ एक रुपए। तो यानी कि जितने का इंडिया में price स्टार्ट हो रहा है 15 प्रो का, उतने में यहाँ पे आपको वन टेराबाइट वाला वर्जन मिल जाएगा। अब अगर बात करें 15 Pro Max की, तो 15 Pro Max का बेस वेरिएंट स्टार्ट हो रहा है एक लाख आठ हजार नौ सौ ग्यारह रुपए से, इंडिया में एक लाख साठ हजार का है, तो बहुत ही बड़ा डिफरेंस है प्राइसेस का। इसके बाद अगर बात करूं पाँच सौ बारह जीबी की, तो एक लाख सत्ताईस हजार सतहत्तर रुपए का ये आपको पड़ेगा अमेरिका के अंदर। और अगर आप वन टेराबाइट वाला iPhone 15 Pro Max लेना चाहते हो तो उसका price है one lakh forty five thousand two hundred and forty three rupees. तो जितने का इंडिया में स्टार्टिंग हो रही है उससे भी पंद्रह हजार कम में आपको यहाँ पे टॉप मॉडल मिल जाएगा। अब जो इंपॉर्टेंट चीज़ों की मैं बात कर रहा था, अमेरिका के अंदर 50 स्टेट्स हैं और हर स्टेट में एक अलग टैक्स होता है। मैं ये जो आपको प्राइसेस बता रहा हूँ ये कैलिफोर्निया के प्राइसेस हैं जहाँ पे 9.5% सेल्स टैक्स लगता है। पांच स्टेट्स हैं, Alaska, Delaware, Montana, New Hampshire और ओरेगन, यहाँ पे बिल्कुल भी टैक्स नहीं है। तो अगर 999 वेबसाइट के ऊपर लिखा है उतने का ही वो फोन है, उतने को आप इंडियन करेंसी से कन्वर्ट कर सकते हो। बट बाकी सारी स्टेट्स में टैक्स लगता है और हर स्टेट में टैक्स डिफरेंट है, बट थोड़ा बहुत ही फर्क होगा। अगर जितना मैंने price बताया है ज़्यादा से ज़्यादा हज़ार रुपये ऊपर नीचे होगा, बट इससे ज़्यादा नहीं। अब दूसरी चीज़ की बात करते हैं, यहाँ पे जो iPhone 15 एंड 15 प्लस है इनका वेबसाइट के ऊपर price लिखा होता है 799, बट वो रियल price नहीं है। अगर आपको अनलॉक्ड वर्जन चाहिए किसी कैरियर के बिना, जो इंडिया में ले जाके आप बड़े ही आराम से किसी भी सिम के साथ यूज़ कर सको, तो आपको तीस डॉलर एक्स्ट्रा देने होते हैं price के ऊपर। ऐसा क्यों होता है मुझे नहीं पता, बट पिछले तीन सालों से ये चीज़ देखने को मिल रही है और इस बार भी वही है, सेवन नाइन्टी नाइन बोल के एट ट्वेंटी नाइन का बेचते हैं, जो एट नाइन नाइन का फिफ्टीन प्लस लिखा है वो नाइन ट्वेंटी नाइन का मिलता है। तो ऐसे ही है, बट ये सिर्फ रेगुलर iPhone 15 एंड 15 plus के लिए, प्रो के लिए नहीं। प्रो का जो ट्रिपल नाइन है वही है और उसके ऊपर टैक्स लगता है और वो होता है आपका फाइनल price. इसके अलावा दूसरी चीज़, अगर आप इंडिया ले जाने के लिए एक iphone लेना चाहते हो तो please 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 Apple store से ही लो, क्योंकि apple स्टोर जो है वही आपको सेल करता है अनलॉक्ड फोन्स। उसके अलावा अगर आप किसी भी नेटवर्क के थ्रू लोगे, चाहे वो ए टी एन टी हो, टी मोबाइल हो, मिंट हो, कोई भी हो, वो लोग आपको लॉक्ड फ़ोन देते हैं जो आप कंट्री से बाहर लेके जाओगे तो नहीं चलेगा, आपको वहाँ पे पे करना पड़ता है, बहुत पंगे होते हैं उसके, तो उस चक्करों में मत पड़ना। और इंश्योरेंस फ्रॉड करने वाले प्लीज़ वो मत करना, अब apple उसको ब्लॉक करने लग गया है। तो अगर आप iphone अमेरिका से लेके इंडिया लेके जाना चाहते हो तो आप apple स्टोर से लो, उसके बाद आपका जो फ़ोन है आप पूरे वर्ल्ड में कहीं भी घूमो बड़े ही मज़े से चलेगा। बट अमेरिका वाला जो फ़ोन आता है वहाँ पे सिम कार्ड ट्रे नहीं मिलती है, आपको ई सिम ही यूज़ करना पड़ेगा। और ये थी मेरी वीडियो iphone 15 के प्राइसेस के ऊपर कि अमेरिका में कितने का मिल जाता है iphone 15। और इसके बाद एक और वीडियो मैं आपके लिए लेके आ रहा हूँ, तो फटाफट से वीडियो को करता हूँ खत्म। वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना। ऐसी बहुत सारी अमेजिंग वीडियोस आपके लिए मैं लेके आता रहूंगा इस वीक के अंदर और अगले वीक में भी। और अब मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।